हेलो दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Excel की एक और नई क्लास में। जैसा कि दोस्तों मैं आप सभी को MS excel बिल्कुल शुरू से सिखा रहा हूं और ये पार्ट तेरह है। इस वीडियो के अंदर हम लोग जो है data tab के बारे में जानने वाले हैं। MS excel का बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है data tab, इसके बारे में आपको ज़रूर पता होना चाहिए। हेलो दोस्तों मेरा नाम है गुलाब और आप देख रहे हैं Gulab Guru computer smart class. चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैंने Excel को चालू कर लिया है और जैसा कि मैंने आपको बताया कि data tab के बारे में मैं आप सभी को बताने वाला हूं। Data tab से पहले formula, page layout, insert, home, इन सभी के ऊपर मैंने वीडियो बना दिए हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो इस वीडियो के नीचे इसका पूरा प्लेलिस्ट मिल जाएगा, जिस पर आप क्लिक करके बारी बारी से सभी वीडियोस को देख सकते हैं। तो data tab में हम लोग जो है आज की इस वीडियो के अंदर गेट एक्सटर्नल डेटा में ये जो सारे बटन दिए गए हैं इनके बारे में सीखेंगे और कनेक्शन में ये जो सारे बटन दिए गए हैं इनके बारे में सीखेंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं गेट एक्सटर्नल डेटा। इसमें ये जो सारे बटन दिए गए ना, इससे आप जो है एक्सटर्नल डेटा को इंसर्ट करा सकते हो Excel की ये जो हमने फाइल खोली है इसके अंदर। एक्सटर्नल डेटा का मतलब ये है कि जो भी आप अदर सॉफ्टवेयर, यानी ये जो Excel आपने खोला है इससे नहीं, कोई दूसरे सॉफ्टवेयर से, जैसे एक्सेस हुआ, वेबसाइट हुआ, कोई आपने टेक्स्ट फॉर्मेट में कोई भी जो है डॉक्यूमेंट बनाया है उसको आप Excel में जो है लाना चाहते हैं, इंपोर्ट करना चाहते हैं, तो वो सारी चीज़ें आप यहाँ से कर सकते हैं। बस आपको ये समझना है कि गेट एक्सटर्नल डेटा, इसका मतलब ये है कि आप यहाँ से प्राप्त कर सकते हैं एक्सटर्नल डेटा, यानी बाहर से किसी भी दूसरे सॉफ्टवेयर से यहाँ पर डेटा आप ला सकते हैं इन सभी बटन्स का इस्तेमाल करके। जब मैं आपको इन सभी को प्रैक्टिकली करके दिखाऊंगा तो आपको अच्छे तरीके से समझ आएगा। वैसे जितना मैंने आपको बता दिया है उतने में भी आप काफ़ी ज़्यादा समझ गए हैं। सबसे पहले बात करते हैं फ्रॉम एक्सेस की। तो अगर आपने जो है एम एस एक्सेस में कोई भी डेटा बनाया है और उसको आप जो है Excel में लाना चाहते हैं, तब जा कर के ये फ्रॉम एक्सेस का बटन काम करता है। आप में से काफ़ी सारे लोग ऐसे होंगे जिनको एक्सेस के बारे में नहीं पता है, तो थोड़ा सा मैं आपको एक्सेस के बारे में बता दूं। तो देखिए एक्सेस भी एक सॉफ्टवेयर ही है, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है, जो कि एम एस ऑफिस के साथ इनबिल्ड आता है। जैसे M S Excel, M S power point, M S Word, ये सारे आते हैं ना, तो उसी में जो है एम एस एक्सेस भी होता है, एम एस आउटलुक भी होता है। इस तरीके से जो है टोटल आठ सॉफ्टवेयर आई थिंक उसमें जो है आते हैं एम एस ऑफिस में, ठीक है। तो अब आपको समझ में आ गया होगा कि एम एस एक्सेस क्या है। वैसे अगर आप एम एस एक्सेस के बारे में जानते हैं तो बहुत ही अच्छी बात है, नहीं जानते हैं तो आगे आने वाली वीडियो में हम लोग जो है एम एस एक्सेस भी सीखने वाले हैं। तो चैनल को जो है सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी दबा लीजिए। वीडियो पसंद आएगा तो लाइक आप जरूर करिएगा, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करिएगा, ठीक है। तो देखिए जब आप यहाँ पर क्लिक करोगे इस तरीके से, तो जो भी आपने एम एस एक्सेस में काम किया होगा, जो भी फाइल के नाम से आपने जो है डेटाबेस बनाया होगा, वो इस तरीके से आ जाएगा। देखिए यहाँ पर मैंने डेटाबेस वन करके नाम से एम एस एक्सेस में ही ये चीज़ बनाई है। ये देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस एक्सेस दो हज़ार सात। इसमें मैंने एक छोटा सा डेटा बनाया है, जिसको मैं अगर इस पर क्लिक करके इसको ओपन कर दूंगा तो यहाँ पर आ जाएगा।
लेकिन मैं आपको प्रैक्टिकली यहाँ पर डेटा बना करके भी दिखाता हूँ, ठीक है। सबसे पहले हम लोग MS excel चालू करेंगे, फिर बनाएंगे, फिर इसके अंदर इंपोर्ट करेंगे, तो आपको अच्छे से समझ में आएगा। तो मैं इसको मिनिमाइज़ कर देता हूँ। यहाँ पर मैं जो है स्टार्ट बटन पे चलते हैं और यहाँ पर नीचे की साइड में देखोगे, ये देखिए माइक्रोसॉफ्ट Excel है, इसके बाद जो है माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस एक्सेस है। तो मैं इस पर क्लिक करके इसे ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद कुछ इस तरीके से इंटरफेस दिखाई देता है। यहाँ पर हमको जो है ब्लैंक डेटाबेस पे क्लिक करना है। इस पर आप जब जैसे ही क्लिक करोगे तो यहाँ पर राइट साइड में देखोगे यहाँ पर फाइल नेम करके आ रहा है। यहाँ पर जो है जो भी आप फाइल का नेम देना चाहते हो उसको दे दीजिए। मैंने फाइल का नाम ये टाइप कर दिया है। इसके बाद मैं क्रिएट पर क्लिक करूँगा। जैसे ही मैं क्रिएट पर क्लिक करूँगा तो कुछ इस तरीके से इंटरफेस दिखाई देता है। यहाँ पर भी देखिए रो और कॉलम है, बस थोड़ा सा डिफरेंट है। इसमें काम कैसे करते हैं वो लोग, वो जब हम लोग MS excel सीखेंगे उसमें मैं आपको कंप्लीट बता दूंगा। फिलहाल छोटा सा डेटा यहाँ पर बनाते हैं उसको वहाँ पर इंसर्ट कराने के लिए। तो यहाँ पर ऐड फील्ड के नेम में आप जो भी यहाँ पर हेडिंग देना चाहते हो, जैसे मैं यहाँ पर जो है नेम का हेडिंग डाल देता हूँ। नेम मैंने टैप डाला, इसके बाद टैब बटन दबाओगे तो आप अगले फील्ड में चले जाओगे, जैसे हम लोग Excel में काम करते हैं, ठीक है। और यहाँ पर मैं मान लीजिए सैलरी ही डाल देता हूँ, या फिर कुछ भी डाल सकते हो आप। सैलरी मैंने डाल दिया। इसके बाद हम जो है नीचे की साइड में क्लिक करेंगे। नेम में आप जिसका भी नाम डालना चाहो, मैं जैसे सुमित डाल देता हूँ। इसके बाद इंटर बटन, फिर अगले में चले जाएंगे। सुमित की सैलरी कितनी है, मान लीजिए यहाँ पर मैं पच्चीस सौ रुपये कर देता हूँ। इसके बाद फिर से इंटर दबाओगे तो फिर न्यू पे आ जाओगे और इसको आप चाहो तो चेंज भी कर सकते हो। ये जो सीरियल नंबर स्टार्ट हो रहा है ना दो तीन से, तो आप इसको एक दो तीन भी कर सकते हो। फिलहाल कोई बात नहीं, फिलहाल यहाँ पर एक छोटा सा डेटा बनाते हैं। यहाँ पर मैं जो है नेम में तो तीसरा दूसरा नेम है उसको टाइप करता हूँ। मैं यहाँ पर टाइप करता हूँ अपना ही नाम। इसके बाद इंटर, इसके बाद जो है सैलरी, हम लोग जो है यहाँ पर सैलरी टाइप कर देते हैं। फिर आप माउस से भी इस तरीके से क्लिक करके बारी बारी से यहाँ पर भी आ सकते हो, ठीक है। मैं यहाँ पर जो है सुमन टाइप कर देता हूँ इस बार, सुमन, और इस यहाँ पर आकर के सैलरी टाइप कर देते हैं। तो इसी तरीके से मैं कुछ डेटा यहाँ पर बना लेता हूँ। तो यहाँ पर एग्जांपल के लिए मैंने ये छोटा सा बिल्कुल डेटा बनाया है, आप यहाँ पर देख सकते हो। ये छोटा सा डेटा ही मैं आपको वहाँ पर इंसर्ट करा के दिखाने वाला हूँ। और भी यहाँ पर अगर आप जो है इसमें हेडिंग वगैरह जो भी देना चाहो यहाँ पर आप क्लिक करके उसको दे सकते हो। इसके बाद हम लोग जो है यहाँ पर आएंगे और इसको आपको सेव ज़रूर कर लेना है। यहाँ पर आइए, सेव टेबल नाम देना चाहते हो या जो भी यहाँ पर टेबल नेम में जो भी नाम देना चाहते हो वो दे सकते हो। मैं यहाँ पर जो है इसी को ही रहने देता हूँ, सेव कर देता हूँ। अब ये हमारा जो है सेव हो चुका है। इसको हट हटाते हैं और ये कहाँ पर आपका सेव होगा, ये जो है आपका जो डॉक्यूमेंट में जाकर के सेव होता है। डॉक्यूमेंट पे जाइएगा आप तो यहाँ पर देखोगे गुलाब डेटाबेस के नाम से ये देखिए फाइल आई है, ठीक है। तो कोई बात नहीं, मैंने लोकेशन भी बता दिया आपको कि कहाँ कहाँ पर ये सेव होती है। इसके बाद जो है आप बैक आ जाइए। अब जो है हम लोग MS excel चालू करते हैं और यहाँ पर जो है मैं एम फ्रॉम एक्सेस पे क्लिक करता हूँ। तो देखिए अभी जो हमने डेटाबेस बनाया था गुलाब डेटाबेस के नाम से, वो यहाँ पर आ गया है, ठीक है। अब हम बस इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर ओपन करेंगे। ये देखिए यहाँ पर जो है एक्स एग्जिस्टिंग वर्कशीट ये ऑप्शन आ रहा है और यहाँ पर ये जो है ले लिया इसने, ठीक है।
यानी इसने रेंज ले लिया ऑटोमेटिक। ये बता रहा है, ये जो ब्लिंक हो रहा है ना, ये बता रहा है कि अगर आप ओके कर दोगे तो यहीं पर ये डेटा आ जाएगा। तो फिलहाल हम लोग जो है यहाँ पर भी ले सकते हैं, यहाँ पर भी, जहाँ पर भी आपको लेना है बस उस पर क्लिक करिए। अब वो अलग रेंज ले लेगा और यहाँ पर आपको टेबल ही सिलेक्ट रहने देना है, टेबल, ठीक है, टेबल ही सिलेक्ट रहने देना है और यहाँ पर ओके करना है। जब आप ओके करोगे तो देखिए जो भी हमने वहाँ पर नाम टाइप किया था वो सब के सब यहाँ पर आ गए। देखिए आईडी नंबर आ गया, फील्ड वन में नेम, फील्ड टू में सैलरी, ठीक है। तो इस तरीके से आप फ्रॉम एक्सेस से जो है डेटा ला सकते हैं। अब बात करते हैं फ्रॉम वेब के बारे में। तो फ्रॉम वेब का इस्तेमाल करके अगर आप कोई वेबसाइट पर से कोई डेटा लाना चाहते हो तब ये बटन काम करता है। मान लीजिए आप किसी वेबसाइट पर हो और वहाँ पर कुछ डेटा आपको अच्छा लग गया है, उसको आप Excel में लाना चाहते हैं, यानी वहीं से आप डेटा इंसर्ट कराना चाहते हैं Excel में, तब ये बटन काम करता है। कैसे इस्तेमाल करना है इसके लिए हम दूसरी सीट ले लेते हैं और इस सीट में मैं आपको डेटा ला करके दिखाता हूँ। तो हम यहाँ फ्रॉम वेब पर क्लिक करेंगे, कुछ इस तरीके से ऑप्शन दिखाई देगा। यहाँ पर आपको उस वेबसाइट का नाम लिख देना है या फिर जो है आप गूगल में भी जा कर के सर्च कर सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पर आ जाता हूँ और मैंने यहाँ पर टाइप किया W W W dot Gulab Guru dot com, मैंने ये टाइप किया। इसके बाद मैं इंटर बटन दबाता हूँ। इसी तरीके से आप कोई भी वेबसाइट का डेटा ला सकते हो, ठीक है। और मैं यहाँ पर what is M S Word यानी एम एस वर्ड क्या है इसका डेटा जो है लाना चाहता हूँ। ये जो लिखे हुए हैं सब, ठीक है, जो भी इसके अंदर डेटा है वो आएगा। ऊपर आप देखोगे ये जो वेबसाइट का यू आर एल है, इस पर आप डबल क्लिक करिए और इसको कंट्रोल ए से ऑल सेलेक्ट कर लीजिए, कंट्रोल सी से कॉपी, ये कॉपी हो चुका है, ठीक है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर Excel में आना है और यहाँ पर जो भी आपने कॉपी किया था उसको राइट बटन क्लिक करके यहाँ पर पेस्ट कर देना है। तो अभी आप देखोगे यहाँ पर वो लिंक आ चुका है। अब आपको गो पर क्लिक करना है। जब आप गो पर क्लिक करोगे तो ये देखिए कुछ इस तरीके से पेज लोड होकर के आएगा और यहाँ पर जो है आपको ओके यस पर क्लिक करना है। यस पर क्लिक करिए, देखिए लाइन 306 है, चार्ट 19 है, इस तरीके से कुछ आ रहा है मैसेज। बस आप इसको यस यस पर क्लिक करते चले जाइए। यस पर जब आप क्लिक कर दोगे तो इस तरीके से पूरा वेबसाइट लोड लोड होकर के आ जाता है। अब आपको इंपोर्ट बटन पर क्लिक कर देना है। तो देखिए इस तरीके से कुछ आपका कर्सर यानी माउस पॉइंटर रनिंग होगा। आपको यहाँ पर थोड़ा सा बस वेट करना है। इस तरीके से आ जाएगा इंपोर्ट डेटा का ऑप्शन और यहाँ पर आपको ये ही रहने देना है। रेंज ये लिया है, रेंज का मतलब ये आप चाहो तो यहाँ पर भी रेंज दे सकते हो, वो रेंज ले लेगा। यहाँ पर दोगे तो ये ले लेगा, यहाँ पर दोगे तो ये ले लेगा, जो भी रेंज दोगे वहीं पर डेटा आएगा, ठीक है। अब जो है यहाँ पर हम हमको जो है ओके बटन पर क्लिक कर देना है। तो देखिए ये प्रोसेसिंग अभी चल रही है और हमारा डेटा देखिए Excel में पूरा प्रॉपर देखिए यहाँ पर ये आ चुका है, ठीक है। पूरा जो है यहाँ पर प्रोसेसिंग चलने के बाद नीचे की साइड में आप देखोगे जितना भी मैंने उसके अंदर डेटा लिखा था वो सब कुछ जो है हमारे Excel की फ़ाइल में इस तरीके से आ चुका है। यहाँ पर बस आपको एक चीज़ का ध्यान देना है कि जब भी आप किसी भी वेबसाइट का डेटा Excel में लाना चाहते हो सेम वैसा ही जैसा वहाँ पर लिखा है, तब जो है आपको उस वेबसाइट का यूआरएल कॉपी कर लेना है जैसा मैंने कॉपी किया था, या फिर आप जो है उस यूआरएल को यहाँ पर टाइप भी कर दोगे तो भी वही सेम काम होगा। जैसे मैं यहाँ पर आता हूँ W W W dot Gulab Guru dot com मैंने ये टाइप कर दिया, ठीक है। इसके बाद मैं ओके कर देता हूँ, मतलब गो पर क्लिक कर देता हूँ। देखिए फिर हमारा जो है वही आ गया है। यहाँ पर देखिए फिलहाल मैं इसको कट करता हूँ। देखिए वेबसाइट हमारी जो है इसको यस करते हैं, देखिए ये खुल गई है, ठीक है। सेम यही डेटा हमारा यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है, जो हमने कॉपी किया था। तो यहाँ से अब जो है आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी फ्रॉम वेब। बस आपको इतना समझना है, वेबसाइट से अगर कोई डेटा आपको लेकर आना है तो फ्रॉम वेब काम करता है। अब बात करते हैं फ्रॉम टेक्स्ट के बारे में। तो इसके लिए हम लोग जो है एक नई सीट ले लेते हैं, ये वाली एक नई सीट लेते हैं। कंट्रोल के साथ स्क्रॉल बटन आप आगे की तरफ मूव करोगे तो ये ऑटोमेटिक जूम आउट होगा, ठीक है। अब देखिए फ्रॉम टेक्स्ट का मतलब ये है कि अगर आप जो है word pad पे कोई काम किए हो या फिर जो है नोट पैड पे अगर आपने कोई डेटा बनाया है तब उसको आप यहाँ से जो है यहाँ पर इंपोर्ट करा सकते हो। कैसे, चलिए उसको भी मैं आपको प्रैक्टिकली करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पर मैं टाइप करता हूँ विंडोज़ के साथ आर, ये जो आया है इसके अंदर मैं टाइप करूँगा नोट पैड और मैंने यहाँ पर इंटर बटन दबाया, ये नोट पैड खुल चुका है। अभी आप देखिए नोट पैड है, ठीक है। इसके अंदर मैं छोटा सा एक डेटा बनाता हूँ। तो देखिए यहाँ पर मैंने एक छोटा सा डेटा बना दिया है जिसमें मैंने नेम इधर भी लिख दिए हैं और यहाँ पर सैलरी लिख दी है। आप कोई ऐसा भी डेटा बना सकते हो या फिर आपने कोई लेटर ही यहाँ पर बना दिया है वो भी यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। बस आपको इतना समझना है कि नोटपैड में अपना एक छोटा सा कोई डेटा बना देना है, कुछ भी डेटा हो सकता है आपका। और यहाँ पर आपको एक ध्यान देना है कि जब आप नेम लिख दोगे, जैसे मैं नीचे भी बता दूँ आपको एक लाइन लिख करके, मैंने यहाँ पर इंटर बटन दबाया, यहाँ पर मैं नाम लिखता हूँ राहुल। राहुल लिखने के बाद आपको टैब बटन जो होता है ना उसको दबाना। टैब बटन दबाओगे तो आप देखिए यहाँ पर इतना स्पेस आ गया, इस लाइन में आ गया, ठीक है। टैब बटन का ही आपको इस्तेमाल करना है। यहाँ पर मैंने सभी में जो है टैब बटन का ही इस्तेमाल किया है। यहाँ पर मैं जो है इसकी बयालीस सौ सैलरी कर देता हूँ। अब आपको क्या करना है, इसको सेव कर देना है। फाइल में जाना है और यहाँ पर सेव पर क्लिक करना है और यहाँ पर लोकेशन दे देनी है कहाँ पर आप सेव करना चाहते हो। तो इसको भी मैं जो है डॉक्यूमेंट में ही सेव कर देता हूँ सहूलियत के लिए। मैं यहाँ पर जो है फ़ाइल का नाम टाइप कर देता हूँ। फ़ाइल का नाम हम जो है गुलाब और इसको जो है नोट पैड लिख देते हैं, ठीक है। ये नोट गुलाब नोट पैड के नाम से मैंने इस फाइल को नाम दे दिया है और यहाँ पर मैं सेव बटन पर क्लिक कर दूँगा। अब जो है ये फाइल सेव हो चुकी है, मैं इसको बंद कर देता हूँ। बंद करने के बाद हम लोग जो है Excel चालू करेंगे और जहाँ जिस भी सीट में आपको फ्रॉम टेक्स्ट से डेटा लेकर आना है उस सीट पर आपको क्लिक रहने देना है। यहाँ पर जो है आपको क्लिक करना है। इसके बाद जो है इस तरीके से एक पॉपअप विंडो आएगी और यहाँ पर देखिए हमने जैसे ही खोला ये डॉक्यूमेंट वाला ऑटोमेटिक खुल चुका है और अभी जो है हमने गुलाब नोटपैड के नाम से अभी नोटपैड में जो फाइल बनाई थी वो यहाँ पर आ गई है, ठीक है। तो अब आपको क्या करना है, बस इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर इंपोर्ट पर क्लिक कर देना है। जब आप इंपोर्ट पर क्लिक करोगे तो कुछ इस तरीके से ऑप्शन दिखाई देगा। तो यहाँ पर आपको जो है यही सेलेक्टेड रहने देना है, यहाँ पर कुछ भी छेड़खानी नहीं करनी है। यहाँ पर आपको जो है नेक्स्ट बटन पर क्लिक करना है। अब ये यहाँ पर आपको एक छोटा सा ध्यान देना है कि अगर आपने जो है टेप टैब बटन दबा करके अगर वो डेटा बनाया था, जो मैंने अभी आपको बताया था ना, ये देखिए नाम लिखा हुआ था, उसके बाद टैब बटन दबा करके सैलरी हमने लिखी थी ना, अगर आपने टैब बटन दबा के रखा है तो ये ऑटोमेटिक सेलेक्टेड है। अगर आप जो है इसको बदलना चाहो तो बदल सकते हो, लेकिन अगर आप टैब बटन दबा करके बनाए हो तो टैब पे ही सेलेक्ट रहने देना, ठीक है। अगर आपने सेमी कॉलन बटन दबा करके बनाया, यानी यहाँ पर सेमी कॉलन बटन बटन को दबा करके सैलरी का कॉलम बनाया है, तब उस पर क्लिक करिए। अगर आप कॉमा लगा करके अगर ये बनाए हो डेटा तो कॉमा आप सेलेक्ट करिए। अगर आप इसने सिर्फ स्पेस दबा करके बनाया है तो स्पेस पर क्लिक करिए, ठीक है। वैसे ज़्यादातर केसेस में ये जिस भी तरीके से आपने डेटा बनाया है उस पर ऑटोमेटिक क्लिक रहेगा ही, ठीक है। बस आपको इतना समझना है। इसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद देखिए नीचे की साइड में कुछ इस तरीके से ऑप्शन आ रहा है। यहाँ पर आपको जनरल पर ही सिलेक्टेड रहने देना है, यहाँ पर भी कुछ नहीं करना है। अब आपको जो है फिनिश पर क्लिक कर देना है। तो देखिए ये रेंज ले लिया है इसके बाद, ठीक है। एडजस्टिंग वर्कशीट, यानी जिस वर्कशीट पे हम लोग काम कर रहे हैं उसी पर ये डेटा आएगा। इसने ये लोकेशन ले ली है, आप चाहो तो ऊपर की भी लोकेशन दे सकते हो। मैंने आपको पीछे भी बताया, अभी बता रहा हूँ। आप ओके कर दीजिए। जैसे ही आप ओके करोगे तो देखिए यहाँ पर नेम में सभी का नेम आ गया है, सैलरी में सभी की सैलरी भी यहाँ पर आ रही है। तो इस तरीके से आपने जो है टेक्स्ट फ्रॉम का भी इस्तेमाल कर, करना सीख लिया होगा कि कोई भी हम लोग नोटपैड में फ़ाइल बनाए हैं उसको MS excel की में जो है इंपोर्ट करा सकते हैं। अब बात करते हैं फ्रॉम अदर सोर्स की। तो यहाँ पर आपको जो है सेम जैसे कि हम लोग एक्सेस से, वेबसाइट से या फिर नोटपैड से डेटा को लेकर आते हैं, ठीक उसी तरीके से यहाँ पर जो है एस क्यू एल सर्वर से आप डेटा को ले सकते हो, एनालिसिस सर्वर से ला सकते हो, X M L data format ला सकते हो और डेटा फ्रॉम कनेक्शन विजार्ड वगैरह को यहाँ पर इंपोर्ट करा सकते हो, बस, ठीक है। ये देखिए, ये जो मैंने शुरू में ही आपको बता दिया था ना, गेट एक्सटर्नल डेटा, बाहर से कोई डेटा लेना हो तो आप इन बटन्स का इस्तेमाल करोगे। समझ में आया। अब बात करते हैं इस वाले बटन के बारे में, एग्जिस्टिंग कंडीशंस, ठीक है। तो इस पर आप जब क्लिक करोगे तो जितना भी आपने यहाँ पर जो है डेटाबेस के माध्यम से यहाँ पर डेटा लाया होगा, एक्सटर्नल डेटा, उसका नाम दिखाई देगा। देखिए हमने लेकर आया है गुलाब डेटाबेस, ये देखिए आया है। नीचे की साइड में गुलाब नोटपैड के नाम से आया है और ये जो ब्लैंक करके हमने एक लिया था वो भी यहाँ पर आ गया। जो हमने आ, ये जो लेकर आए थे ना वेबसाइट के ज़रिए, तो वो वाला भी आ गया, ठीक है। तो जितना भी आपने यहाँ पर Excel की फ़ाइल में अलग से डेटाबेस लेकर आया होगा, आप लेकर आए हो यहाँ पर बटन का इस्तेमाल करके, उसको यहाँ पर शो होता है, वो दिखता है, ठीक है। इतना समझ में आया आपको? यहाँ से आप देख सकते हो। देखिए यहाँ पर हमने जो है इससे पहले मैं ये सारे लेकर आया था, अभी जो है ये सारे लेकर आया हूँ, ठीक है। इसको यहाँ से करते हैं कट। इतना समझ में आ गया आपको। अब बात करते हैं रिफ्रेश ऑल कनेक्शन के बारे में। तो कनेक्शन का मतलब ये जुड़ा हुआ रहता है, ये हमेशा, ये ऐसा नहीं है कि जिस फाइल से आपने डेटा लेकर आया है उससे फिर कनेक्शन टूट गया है, बिल्कुल भी ऐसा नहीं है, ये अभी भी उससे कनेक्टेड है। कैसे मैं आपको दिखाता हूँ। जब मैं कनेक्शन पर क्लिक करूँगा तो देखिए ये देखिए ऑप्शन आ रहा है।
ठीक है, कनेक्शन का है Gulab database, Gulab notepad. Notepad से हम यहाँ पर लेकर आए हैं, गुलाब डेटाबेस से हमने सीट वन में ये जो डेटा लेकर आया था सीट वन में वो था, ठीक है। यहाँ पर आपको और भी कुछ ऑप्शंस मिल जाते हैं, जैसे ऐड करना, अगर आप चाहो तो यहीं से जो है ऐड कर सकते हो, रिमूव कर सकते हो, यानी इसको डिलीट कर सकते हो, इसकी प्रॉपर्टीज़ पे जा सकते हो। जैसे मैं इस यहाँ पर क्लिक करके इसकी प्रॉपर्टीज़ पे जा करके यहाँ पर जो है इसकी प्रॉपर्टीज़ वगैरह देख सकता हूँ। बस छोटा सा ही ये काम है, इसमें ज़्यादा कुछ है नहीं। इसके बाद इसको रिफ़्रेश भी कर सकते हो। रिफ़्रेश जो यहाँ पर ये वाला है ये इसमें भी दिया है, ठीक है। तो कनेक्शंस, ये आपने जो सीट ली है उसके अंदर जो है कौन कौन सा कनेक्शंस आपने बनाया है, जैसे एक्सेस का, वेब का, टेक्स्ट का, कौन कौन सा कनेक्शंस बना है वो यहाँ पर आप देख सकते हो। यहाँ पर पूरी लिस्ट दिखाई देगी। ये समझ में आ गया आपको। चलिए अब मैं आपको बताता हूँ ऑल रिफ्रेश के बारे में। तो देखिए अभी जो है इस पर क्लिक करोगे तो ऑल रिफ्रेश का ऑप्शन इनेबल है, लेकिन ये काम कैसे करता है, मान लीजिए ये जो डेटा आप लेकर आए हो ये तो यहाँ पर इस तरीके से शो हो रहा है। इन फ्यूचर मान लीजिए आपको जो है नोट पैड में इसको चेंज करना पड़े, नोट पैड ये हमने खोला और इसके बाद जो है हम जो अभी हमने फ़ाइल खोली थी उसको ओपन कर लेते हैं। यहाँ पर ओपन चलते हैं और नोट पैड की फ़ाइल को जो है इसी में ओपन कर लेते हैं। ये जो फाइल हमने बनाई थी मान लीजिए इसी में हमने कुछ एडिट कर दिया। जैसे मैं यहाँ पर कुमार की जगह पे मान लीजिए मैं दूसरा नाम लिख देता हूँ, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ रोहित, ठीक है। मैंने यहाँ पर लिखा रोहित और इसके बाद जो है यहाँ पर राहुल की जगह पर मैं दूसरा लिख देता हूँ कुछ, ठीक है। यहाँ पर मैंने लिखा पूजा, पूजा मैंने लिख दिया। तो और इसमें से सैलरी भी मैं चेंज कर देता हूँ कुछ लोगों की। यहाँ पर जो है मैं सिक्स थाउजेंड कर लेता हूँ, छः हज़ार, और ये जो राजन है इसकी भी छः हज़ार कर देता हूँ। तो इस तरीके से मैं कुछ कर देता हूँ, थोड़ा चेंज कर देता हूँ, ठीक है। इतना कुछ करने के बाद यहाँ पर आइए और इसको सेव पर क्लिक कर दीजिए दोबारा से, ठीक है। ये सेव हो जाएगा यहाँ से। अब ये फाइल सेव हो चुकी है। सेव होने के बाद देखिए वहाँ पर मैंने बदला था लेकिन यहाँ पर तो बदला ही नहीं, तब जा कर के हमारा रिफ़्रेश ऑल का बटन काम करता है, यानी रिफ़्रेश हो जाएगा, ठीक है। ये देखिए हम जैसे इस पर क्लिक करेंगे, रिफ़्रेश ऑल पर क्लिक करेंगे तो इस तरीके से ये ऑप्शन दिखाई देगा। फिर से अब जो है हमको उसी को सेलेक्ट करना होगा इसको, ठीक है। और इसको सेलेक्ट करने के बाद अभी देखिए सभी का डेटा कैसा है और मैं इसको ओके करता हूँ इंपोर्ट पे और देखिए ये पूरा रिफ़्रेश हो चुका है। छः हज़ार छः हज़ार इसका भी आ चुका है। और यहाँ पर जो राजन हमने चेंज किया था, यहाँ पर जो है ये चेंज किया था पूजा, वो सब चेंज भी हो जाएगा, हो गया, ठीक है। तो यहाँ से आपको ये भी समझ आ गया होगा रिफ़्रेश। रिफ़्रेश का मतलब ये समझ लीजिए बस कि आपकी जो भी डेटा यहाँ से इंसर्ट कराए हो, अगर उसमें बाय the way कोई संशोधन कर देते हो, कुछ उसमें सही कर देते हो, कुछ गलत सही कुछ भी कर देते हो, उसको दोबारा से रिफ़्रेश यहाँ पर कर सकते हो, ठीक है। अब बात करते हैं प्रॉपर्टीज़ के बारे में। तो यहाँ पर क्लिक करने के बाद आप प्रॉपर्टीज़ पे जब क्लिक करोगे तो यहाँ पर इसकी प्रॉपर्टीज़ दिखाई देगी। अभी ये जो डेटा हमने लेकर आया है ऊपर फाइल का नाम दिखाई दे रहा है गुलाब, गुलाब नोट पैड, यानी गुलाब नाम की फाइल है, नोट पैड हमने लिख दिया था, जो भी फाइल का नेम था उसका ये समझ में आ गया, ठीक है। अगर आप यही चीज़ जो है आप यहाँ पर जो है आकर के इसका प्रॉपर्टीज़ चेक करना चाहते हो तो देखिए यहाँ पर जो है गुलाब डेटाबेस के नाम से अलग प्रॉपर्टीज़ आ रही है। तो प्रॉपर्टीज़ वाले बटन पर क्लिक करके आप इनकी प्रॉपर्टीज़ को चेकआउट कर सकते हैं।
इसी में अगला बटन है एडिट लिंक्स का। ये तब काम करता है जब हम इसमें कोई लिंक्स वगैरह ऐड करते हैं। फ़िलहाल इसका उतना ज़्यादा इस्तेमाल नहीं होता है, जिनका भी इस्तेमाल होता है उन सभी के बारे में मैंने आप सभी को बता दिया है। आज की वीडियो में हमने जो है data tab के कनेक्शंस और गेट एक्सटर्नल डेटा के बारे में कंप्लीट सीखा है। अगर आपको जो है इन बटन से रिलेटेड कोई भी कन्फ्यूजन है, कोई भी आपके मन में सवाल चल रहा हो तो आप हमें नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइए, मैं आपको ज़रूर रिप्लाई दूंगा। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग सीखेंगे शॉर्ट एंड फिल्टर के बारे में, डेटा टूल्स के बारे में और आउटलाइन के बारे में। आज की वीडियो में बस इतना ही। ये वीडियो अगर आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ भी इस वीडियो को शेयर करिए। चैनल पे अगर पहली बार हो, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब करो यार, सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री होता है। मिलेंगे फिर एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।